डियर स्टूडेंट, आज के इस छोटे सी वीडियो में हम तीन टर्म पढ़ने जा रहे हैं जो कि इंतहाई इंपॉर्टेंट हैं, जो कि अक्सर जगह पे हमसे पूछे जाते हैं कि what a difference between epidemic, pandemic and endemic disease. तो ये तीन टर्म जो हम अक्सर यूज़ करते हैं कि Epidemic, Pandemic, Endemic, इन तीन में फ़र्क क्या है और ये हमारे पास क्या क्या होते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, like करें हमारे वीडियो को और share करें। पहला हमारे पास है Epidemic Disease. तो Epidemic वर्ड्स का मतलब है वबा, वो डिजीज़ जो कि एकदम से एक जगह पे आती है। An unusual sudden onset of a disease which break out in a region of country is called epidemic disease. वो डिजीज़, वो वो हमारे पास बीमारी वबा जो कि एकदम से एक इलाके पे आ जाती है कम टाइम में और उससे नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो इसको कहते हैं Epidemic Disease. जिस तरह के कोरोना 2019 में चाइना में आई हुई थी तो तब ये Epidemic थी, तब ये वायरस जो था ये Epidemic था और इससे जो इफ़ेक्ट हुआ था वो Epidemic था। और यहाँ पे हमारे पास एग्जांपल है कॉलरा और any other disease broken out. अगर किसी डिजीज़ जो है वो उसका ब्रोकन आउट हो जाए किसी इलाके में तो इसको हम Epidemic कहेंगे। डेंगू आउटब्रेक इन पाकिस्तान, और आपको पता हो कि डेंगू हमारे पास आउटब्रेक पाकिस्तान में हुआ था तो तब ये हमारे पास Epidemic Disease थी। कम ही टाइम में इससे बहुत से ज़्यादा और लोग जो हैं वो इफ़ेक्ट हुए थे, बहुत से रिसोर्स हमारे इस पे यूज़ हुए थे और एक इमरजेंसी थी, एक Epidemic था। दूसरा टर्म हमारे पास आता है Endemic Disease. इन कहते हैं विद इन एन एरिया। तो endemic disease a disease that usually usually found in an area or in a country. ऐसी डिजीज़ की यूजुअली एक इलाके, एक कंट्री में एक डिजीज़ हमारे पास पाई जाए तो इसको हम Endemic Disease कहेंगे। जिस तरह टाइफाइड डिजीज़ हमारे पास है तो ये एक इलाके विद इन इलाके में हमारे पास होती है। इस तरह हमारे पास इस्केमिक हार्ट डिजीज़ जो कि पाकिस्तान में है, डायरिया है, ये हमारे पास एक ख़ास इलाके में है, तो इसको हम कहेंगे Endemic Disease. एक इलाके में विद इन एन एरिया अगर कोई डिजीज़ हमारे पास हो नॉर्मली तो उसको हम Endemic कहेंगे। जिस तरह typhoid, ischaemic heart disease, diarrhoea वगैरह, इस तरह नॉर्मल डिजीज़ जो होती हैं वो Endemic में आती हैं। एक हमारे पास है pandemic disease. Pandemic an epidemic disease that occur world wide. एक हमारे पास Epidemic Disease जो कि एक इलाके में उसका ब्रोक आउट हो, ब्रोकन आउट, ब्रेक आउट हो, जिस तरह के कोरोना हमारे पास 2019 में चाइना में आया और फिर उसके बाद वो बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम कंट्रीज़ में जब वो पहुंच जाए, दुनिया के मैक्सिमम कंट्री में वो पहुंच जाए, तो ये इस टाइम इसको हम Pandemic Disease कहते हैं। तो Pandemic Disease वो डिजीज़ जो कि वर्ल्ड वाइड दुनिया में हो तो इसको हम Pandemic Disease कहेंगे। जिस तरह हमारे पास कोविड नाइन्टीन जो कि आजकल मैक्सिमम कंट्रीज़ में पाया जाता है और इससे इंतहाई ज़्यादा लाखों करोड़ों लोग जो हैं इससे इफ़ेक्ट हो रहे हैं कोविड नाइन्टीन से, तो इसको हम कहेंगे Pandemic Disease वर्ल्ड वाइड। दूसरा हमारे पास कैंसर, कैंसर अगर आप वर्ल्ड वाइड देख लें तो दुनिया में हर जगह पे आपको जो है कैंसर जो है नज़र आता है। कैंसर के पेशेंट हर जगह पे हमारे पास होते हैं कि आया वो गरीब कंट्रीज़ हैं या अमीर कंट्री, हर जगह पे जो है मैक्सिमम इलाके पे हमारे पास कैंसर के पेशेंट होते हैं। तो ऐसी डिजीज़ जो कि वर्ल्ड वाइड हो, तो Pandemic में हमारे पास जो इम्पोर्टेंट है वो है, Pandemic में हमारे पास इम्पोर्टेंट जो है वो कोविड नाइन्टीन के, कोविड नाइन्टीन हमारे पास Pandemic है क्योंकि ये अभी जो है पूरे इलाके में ये हमारे पास फैल चुकी है। Sporadic disease, sporadic disease disease which is found here and there at interval. कि स्पोरेडिक डिजीज़ हमारे पास वो डिजीज़ जो एक ख़ास इंटरवल के साथ ए, एक जगह या दूसरी जगह पे हमारे पास पाया जाए या टाइम इंटरवल के साथ हो या कोई इलाके इंटरवल के साथ हो, तो इसको हम स्पोरेडिक डिजीज़ कहेंगे। और इसकी एग्जांपल हमारे पास टीबी है, पोलियो है, टेटिनस, तो ये डिफरेंट डिजीज़ स्पोरेडिक डिजीज़ आजकल पाकिस्तान में है। तो ये हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट डिफिनीशन थे। इसमें अगर आप लोग को कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो आप हमसे थ्रू कमेंट्स वगैरह हमसे पूछ सकते हैं। Okay, thank.